रचना, निर्मेय सात। समलंब चतुर्भुज की रचना करना जब दो आसन्न भुजाएँ एवं इनके बीच का कोण तथा समांतर भुजाओं का पता हो। उदाहरण सात। समलंब चतुर्भुज ABCD की रचना कीजिए। यदि AB बराबर पाँच सेंटीमीटर, BC बराबर दो दशमलव आठ सेंटीमीटर, AD बराबर तीन सेंटीमीटर, कोण ए बराबर साठ अंश और AB समांतर CD।
बच्चों, इस बार हमारे सामने रचना करने के लिए एक समलंब चतुर्भुज है, जिसके संबंध में ये सूचनाएँ आपके सामने दिखाई पड़ रही हैं। एक ऐसा समलंब चतुर्भुज जिसकी एक भुजा ए बी की लंबाई पाँच सेंटीमीटर है, भुजा ए डी की लंबाई तीन सेंटीमीटर है और इन दोनों भुजाओं के द्वारा ए पर बनने वाला कोण डी ए बी साठ अंश का है। भुजा बी सी की लंबाई दो दशमलव आठ सेंटीमीटर है और चतुर्भुज की भुजा ए बी और सी डी समानांतर है। समानांतर होने का मतलब है कि जो कोण यहाँ बन रहा है वही कोण यहाँ पर बनेगा। तो ये कोण भी हमें प्राप्त है साठ अंश के रूप में। अब हमको इस चतुर्भुज की रचना करनी है। जैसा कि हम हर बार करते हैं, आधार से हम बनाना शुरू करें और एक रेखाखंड खींचें जिसकी लंबाई पाँच सेंटीमीटर है। ये जो रेखाखंड होगा वो हमारे समलंब चतुर्भुज का आधार बनेगा। ये हमने पाँच सेंटीमीटर का रेखाखंड खींचा, इसे हम नाम दें। इस सिरे का नाम है ए, इसका नाम बी, इसकी लंबाई पाँच सेंटीमीटर। अब हमें ए डी यदि बनाना है तो सबसे पहले हमें यहाँ कोण जो दिया हुआ है वो हम बनाएंगे। हम बिंदु ए पर चांदे को रखें। देखिए हम किस तरह से रख रहे हैं चांदा, और साठ अंश का कोण यहाँ बनाना है तो हम इस पैमाने को पढ़ेंगे। शून्य, दस, बीस, तीस, चालीस, पचास और ये साठ। यहाँ निशान लगाने के बाद हम स्केल की मदद से इसे आगे बढ़ा दें। इसे हम एक किरण का नाम देते हैं। मान लीजिए किरण ए एक्स है, डी इसी किरण ए एक्स पर कहीं होगा और हमें मालूम है कि ए डी की लंबाई तीन सेंटीमीटर की है, तो हम प्रकार पर तीन सेंटीमीटर की लंबाई लें। प्रकार को इतना फैलाएं कि वो तीन सेंटीमीटर के चाप को प्रदर्शित करे। ये देखिए, ये तीन सेंटीमीटर का चाप हमने लिया, प्रकार की नोक को ए पर रखा और यहाँ पर हमने एक छोटा सा चाप खींचा जो बताता है कि ये दूरी तीन सेंटीमीटर की है। इसे हम नाम दें डी और इस कोण को माप दें साठ अंश का। हमें तीन बिंदु मिल गए, ए, बी और डी। चौथा बिंदु सी भी हमें ढूंढना है। सी को ढूँढने के लिए हमें दो जानकारियों की ज़रूरत पड़ेगी। एक तो है बी से इसकी दूरी दो दशमलव आठ सेंटीमीटर है, लेकिन हम बी से दो दशमलव आठ सेंटीमीटर का चाप खींचे तो हमें पता नहीं कि वो चाप किस जगह पर मिलेगा, क्योंकि चाप पे सभी बिंदु दो दशमलव आठ सेंटीमीटर दूर होंगे बी से। तो उसके लिए हम इस सूचना का भी उपयोग करेंगे। हमें मालूम है कि सी डी या डी सी ए बी के समानांतर है, तो हम पहले ए बी के समानांतर एक रेखा खींचेंगे जो डी से होकर गुजरे। और समानांतर रेखाओं के बारे में आपको पता है कि संगति कोण बराबर होते हैं। तो आप देख रहे हैं कि ये अगर दोनों समानांतर हैं तो ये दोनों कोण संगति कोण होंगे। हम यहाँ पर भी साठ अंश का कोण बनाएं। इसके लिए हम चांदी को इस तरह से रखेंगे। अब चूंकि ये कोण यहाँ बनना है, देखिए गौर से, इसलिए हम यहाँ से पढ़ना शुरू करेंगे। शून्य, दस, बीस, तीस, चालीस, पचास और ये साठ। चांदे को हम यहाँ से हटाएं और इस नए बिंदु को डी से मिला दें। इन्हें मिलाते हुए हम थोड़ा आगे तक जाएं और इसे किरण का नाम दें। मान लीजिए इसे, इसे हम किरण डी वाई कहते हैं। बिंदु सी इस किरण डी वाई पर कहीं स्थित होगा। कहाँ स्थित होगा इसका, इसे जानने के लिए हम फिर से एक बार स्केल का उपयोग करेंगे प्रकार के साथ। ये जानकारी हमें दी हुई है कि बी सी की जो लंबाई है दो दशमलव आठ सेंटीमीटर है। हम दो दशमलव आठ सेंटीमीटर का चाप यहाँ से लें। ये हमने जीरो पर प्रकार के एक नोक को रखा और दूसरे वाले सिरे को दो दशमलव आठ पे रखा। अब हमारे प्रकार पर चाप जो है वो दो दशमलव आठ सेंटीमीटर का है। प्रकार की नोक को बी पर रखें और इस चाप को खींचें। आप देख रहे हैं ये चाप किरण डी वाई को दो जगहों पर काट रहा है। इसे हम नाम दें सी और इसे नाम दे दें सी डैश। इन दोनों बिंदुओं को हम बी से मिलाएं।
एक चतुर्भुज बना ए बी सी डी जो दी हुई शर्तों को पूरा करता है। एक और चतुर्भुज बन रहा है, वह भी इन्हीं इन सभी शर्तों को पूरा करता है। अब इसको बनाएँ, बी को सी डैश से मिलाएँ। ये देखिए बी आपका सी डैश से मिल गया। तो दो चतुर्भुज आपके सामने मिल रहे हैं, A B C D, A B C dash D. ये दोनों ही चतुर्भुज दी हुई शर्तों को पूरा करते हैं और दोनों ही समलंब चतुर्भुज हैं। तो इस तरह से इसकी रचना हुई। और अब फिर से एक बार कोशिश करिए इन मापों का उपयोग करके और कुछ नए माप लेकर के भी।